अटेंडेंस कौन लेगा?
Teachmint.
पेपर कौन चेक करेगा?
Teachmint.
तो हम क्या करेंगे?
आप बस बच्चों का सिलेक्शन कराइए सर, बाकी सब Teachmint कर लेगा।
हम्म।
चाहे जैसी भी जरूरत हो, Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारी YouTube channel education Tak में। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है दोस्तों, जो भी छात्र matric scrutiny का रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं उन सभी छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आपका दोस्तों बहुत जल्द दोस्तों आपका इंतजार समाप्त होने जा रहा है, क्योंकि दोस्तों matric scrutiny का रिजल्ट का date जारी कर दिया गया है। कब आपका यहाँ पर मैट्रिक का रिजल्ट आने वाला है, यानी कि स्क्रूटनी का जो भी ऑनलाइन आवेदन किए थे उनका रिजल्ट कब जारी होने जा रहा है, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर से देखिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस तरह का वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे जाएं और रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और उसके बगल में एक घंटे होगा उसको ऑल पे सेलेक्ट जरूर से कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं matric scrutiny प्रक्रिया आज से होगी शुरू। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग हेडिंग देख लिए। चलिए अब हम आपको यहाँ पर प्रूफ के तौर पर दिखा देते हैं। देखिए दोस्तों हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का है, पटना, शुक्रवार 11 जून 2021 का है। पेज नंबर 6 में जाकर आप लोग यहाँ पर न्यूज़ देख सकते हैं, सबसे ऊपर में ही दे दिया गया है। चलिए पूरी डिटेल में जान लेते हैं कि कब से कब तक आपका यहाँ पर प्रक्रिया से आपका आज से शुरू कर दिया जाएगा, कब तक ये आपका खत्म हो जाएगा matric scrutiny की प्रक्रिया और रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर है, आपको बताया गया है कि bihar board द्वारा matric scrutiny प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू किया जाएगा, यानी कि आज से आपका matric scrutiny की प्रक्रिया शुरू कर दिया जाएगा। यह 15 जून तक समाप्त कर लिया जाएगा, यानी कि 15 जून तक आपको ये पूरा समाप्त कर लिया जाएगा matric scrutiny की प्रक्रिया। जो छात्र मैट्रिक में एक या दो विषयों में फेल हो गए हैं वे स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए हैं, यानी कि जो भी छात्र मैट्रिक में एक या दो विषय में फेल हो गए हैं वे स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन किए हैं। ऑनलाइन ही स्क्रूटनी के लिए आवेदन लिया गया था। कोरोना संक्रमण के कारण स्क्रूटनी का काम स्थगित कर दिया गया था, यानी कि दोस्तों आपका स्क्रूटनी का यहाँ पर काम ही चल रहा था और बीच में आपका कोरोना संक्रमण की रफ्तार है जो कि यहाँ पर ज़्यादा हो गया था, इस कारण से आपका स्क्रूटनी का काम है जो कि स्थगित कर दिया गया था। अब जल्द ही इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, यानी कि आपका यहाँ पर 15 जून तक समाप्त कर लिया जाएगा। उसके बाद यानी कि 16 या 17 का आपका यहाँ पर matric scrutiny का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद इंटर में नामांकन ले पाएंगे। ज्ञात हो कि मैट्रिक का रिजल्ट 5 अप्रैल को जारी हुआ था, इसके तुरंत बाद बोर्ड ने स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे थे। तो देखिए यहाँ पर 15 जून तक आपका ये समाप्त कर लिया जाएगा। उसके बाद आपको 2 से 3 दिनों के अंदर में आपका है जो कि matric scrutiny का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इंटर में नामांकन है जो कि अगले मंथ यानी कि सॉरी अगले सप्ताह से आपका यहाँ पर शुरू होने वाला है, जो कि आज यहाँ पर न्यूज़ में निकल के आया, उसका भी वीडियो मैं थोड़ी ही देर में आपको इस चैनल के द्वारा आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप लोग जो भी छात्र चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंटर का नामांकन का डेट है जो कि यहाँ पर फाइनली आ चुका है, तो आपको कुछ देर में आपको वीडियो अपलोड हो जाएगा इस चैनल पर। तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बगल के बेल घंटी को दबा लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा।